26/11/2008 के आतंकी हमले में शहीद हुए वीरों को राष्ट्रवादी कांग्रेस मीडिया सेल nagpur द्वारा श्रद्धांजलि दी गई। इस दौरान जब तक सूरज चांद रहेगा शहीदों तुम्हारा नाम रहेगा के नारे लगाए गए। कार्यक्रम का नेतृत्व मीडिया सेल जिला अध्यक्ष nagpur शहर अमित दुबे ने किया। इसके अलावा पुलिस अधिकारी, कर्मचारी भी उपस्थित थे। 26 नवंबर 2018 में मुंबई आतंकी हमले में प्राणों की आहुति देने वाले जाबाज शहीदों को नम आंखों से अभिवादन किया गया। साथ ही जब तक सूरज चांद रहेगा शहीदों तुम्हारा नाम रहेगा के नारे भी लगाए गए। अमित दुबे ने कहा कि इस आतंकी हमले ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। इस हमले को आतंकी संगठन लश्कर ए तैयब के 10 आतंकियों ने अंजाम दिया था, जिसे नाकाम करने के अभियान में पुलिस एटीएस और एनएसजी के 11 जवान वीर गति को प्राप्त हो गए थे। ऐसे में एटीएस के प्रमुख Hemant Karkare, ACP Ashok Kamte, ACP Sadanand Date, NSG के commando major Sandeep Unnikrishnan, encounter specialist ASI Vijay Salaskar, inspector Sushant Shinde, ASI Prakash More, ASI Durgude, ASI Nana Saheb Bhosle, Tukaram Omle, सिपाही विजय खांडेकर, जयवंत पाटिल, योगेश पाटिल, आंबादास पवार और एमसी चौधरी शामिल थे। इसके अलावा इस हमले में 137 लोगों की मौत हो गई थी, जबकि लगभग 300 लोग घायल हो गए थे। इस दर्दनाक हादसे को आज पूरे 12 साल हो गए हैं, लेकिन देश का हर इंसान कभी इस मनहूस दिन को नहीं भूल सकता। इस अवसर पर चरणजीत सिंह बीजी, विजय विश्वकर्मा, सुनीता खत्री, हनी खेत्रपाल, रामदास वानी, राजकुमार पांडे, सुनील लवात्रे, मनोज पौनीकर, प्रकाश पसेरकर, मधुर सावरकर, अमर कोचे इत्यादि भारी संख्या में राष्ट्रवादी कांग्रेस मीडिया सेल nagpur के पदाधिकारी उपस्थित थे।